अस्सलामुअलैकुम, मैं ग़ुलाम रसूल आज फिर आया हूँ एक नया वीडियो के साथ, जिसमें मैं आपको बताऊंगा Arabic स्टाइल में kousa mahshi हम लोग किस तरीके से बनाते हैं। मैं आज आपको बताऊंगा Egyptian स्टाइल में हम लोग kousa mahshi कैसे बनाते हैं और उसके सॉस किस तरीके से बनाते हैं। kousa mahshi with sauce के साथ मैं बना रहा हूँ, ठीक है। इसे किस तरीके से बनाते हैं, इसमें क्या-क्या इस्तेमाल करते हैं, मैं आपको पूरा बताने वाला हूँ, दिखाने वाला हूँ। वीडियो के अंत तक ज़रूर बने रहें और अगर आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक, शेयर और कमेंट्स भी ज़रूर करें। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर दिए। चलिए स्टार्ट करते हैं ये वीडियो। सबसे पहले हम 100 ग्राम Egyptian rice ले लेते हैं, उसे यहाँ पर ही क्लीन कर लेना है अच्छे से। उसके बाद उसमें वाटर ऐड करके एक घंटे के लिए हमें छोड़ कर रख देना है ताकि ये राइस फूल जाए अच्छे से। अब हमें 10 पीस हमने लिया है यहाँ पर ही kousa, जिसे हम लोग कहते हैं बेबी मेरो या फिर जुगनी, इसे वाटर के अंदर ऐड करके लीजिएगा ताकि इसका जो गंदगी है निकल जाए। अब इसे हमें कट करना है। कट करने के बाद इसे हमें जो मिडल में हमें जहाँ स्टफिंग करना है उस जगह को खाली कर लेना है, ठीक है ना। तो हम अच्छे से इस तरीके से मिडल में निकाल लेते हैं, मिडल का पूरा स्टफिंग करने का जगह बना लेते हैं, ठीक है। ये देखिए हमारा बन चुका है। इसी तरीके से हमें पूरा कर लेना है। जब पूरा हो जाए तो उसमें थोड़ा डिज़ाइन दे देते हैं जो मुझे अच्छा लगता है। आपको अगर पसंद नहीं आए तो आप नॉर्मल भी कर सकते हैं। हमने यहाँ डिज़ाइन दे दिया है, देखिए सबका। ये देखने में थोड़ा अच्छा लगता है इसके लिए सिर्फ। अब इसे हम पानी से निकाल लेते हैं, रख लेते हैं। अब एक बॉल ले लेते हैं, उसमें ऐड करेंगे 100 ग्राम Egyptian rice जो हमने भिगो के रखा था उसे। साथ में ऐड कर लेते हैं 150 ग्राम्स mutton कीमा mince हमारा जो है। उसमें ऐड करेंगे 1 पीस ओनियन का चॉप किया हुआ, फाइन चॉप। 1 पीस ऐड कर लेते हैं टमाटो का चॉप फाइन किया हुआ स्किनलेस। थोड़ा सा parsley का चॉप ऐड कर लेते हैं इसमें। बाद में ऐड करेंगे salt टेस्ट के अनुसार। half spoon ऐड कर लेते हैं इसमें जीरे का पाउडर। half spoon ऐड कर लेते हैं धनिया का पाउडर। अब इसमें ऐड करेंगे half spoon 7 mix मसाला, ये आपको मार्केट में अवेलेबल मिल जाता है। half spoon ऐड कर लेते हैं black papper powder. अब ऐड करेंगे 2 स्पून घी, मेल्टेड घी यहाँ पर। अब इसे अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। देखिए इस तरीके से हमें अच्छे से मिक्स कर लेना है। जब मिक्स हमारा हो जाए तो जो हमने स्टफिंग करने के लिए जुगनी रखा था उसके अंदर इसे स्टफ कर लेते हैं। ये देखिए इस तरीके से हमें स्टफ करना, याद रखिएगा ज़्यादा भी इसमें ऐड नहीं करना है वरना आपका kousa फट जाएगा बॉईल करते समय, ठीक है। इसीलिए इसे नॉर्मल रखना है, पूरा भरना भी नहीं है, टाइट नहीं फुल करना है, ठीक है। देखिए इस तरह से खाली रखना है इसे। अब एक पॉट ले लेते हैं, उसमें ऐड कर लेते हैं पोटैटो, ताकि हमारा जो kousa है वो जले नहीं नीचे, ऐसे पोटैटो का ज़रूरत नहीं होता है, ठीक है। अब इसमें जो है kousa है उसे हम सजा लेते हैं अच्छे से। देख लीजिए आपको जैसे सज जाए वैसे सजा लीजिएगा। अब एक अलग बॉल ले लेते हैं, उसमें ऐड करेंगे 3 स्पून टमाटो का पेस्ट। उसमें ऐड कर लेते हैं salt टेस्ट के अनुसार। half spoon ऐड कर लेते हैं ब्लैक पेपर का पाउडर। half spoon ऐड कर लेते हैं dry mint, सूखा हुआ पुदीना।
टू pes lemon का जूस ऐड करेंगे इसमें। साथ में ऐड कर लेंगे half spoon ginger और गार्लिक का पाउडर, हाफ half spoon, ठीक है। उसमें ऐड कर लेते हैं वन स्पून oil. अब इसमें ऐड करेंगे हॉट वाटर, गर्म पानी को ऐड करना है इसमें, ठीक है ना। ऐड करने के बाद इसे मिक्स कर लेते हैं। मिक्स करने के बाद जो हमने बना के रखा था kousa को स्टफिंग किया उसके अंदर ऐड कर लेते हैं। अब इसे हमें कवर करके बॉईल करना है एक घंटे के लिए। देखिए एक घंटा हमारा हो गया है। अब मैं इसे चेक कर लेता हूँ। माशाल्लाह ये देखिए कितना अच्छा हो चुका है, कलर भी आ गया है। अब इसे हम निकाल लेते हैं एक एक करके, ठीक है ना। ये हमारा सॉस भी रेडी हो चुका है। इसे प्लेट में निकाल लेते हैं, सर्व कर लेते हैं। इस तरीके से सर्व करने के बाद इसके ऊपर जो है ना सॉस हमें ऐड कर लेना है और एक अलग बॉल से बॉल में सॉस को सर्व कर देना है, ताकि अगर ज़रूरत पड़े तो आप उस बॉल से यूज़ कर सकते हैं सॉस का। वीडियो अगर पसंद आए तो लाइक, शेयर और कमेंट्स ज़रूर करें। फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।